Goenkans को मेरा प्यार भरा प्रणाम। आशा है आप सभी बच्चे अपने अपने घरों में स्वस्थ हैं, सुरक्षित हैं। आप सभी Goenkans का मेरी कक्षा में हार्दिक स्वागत है। प्यारे Goenkans, आज के विषय में अभ्यास करेंगे जो आपके विषय अनुच्छेद लेखन से जुड़ा है। शुरू करते हैं। सभी बच्चे दिए गए कार्य को समझकर अपनी अपनी पुस्तक पर करेंगे। जैसा कि आप सभी Goenkan जानते हैं, अनुच्छेद लेखन किसे कहते हैं? जी हाँ, दिए गए विषय पर जो हमारे मन में भाव और विचार आते हैं, उन्हीं भावों और विचारों को आठ दस वाक्यों में लिखना अनुच्छेद लेखन कहलाता है। तो प्यारे बच्चों, आज के कार्य में दिया गया है, दिए गए शब्दों की सहायता से मेरा जन्मदिन विषय पर अनुच्छेद लिखने का अभ्यास कीजिए। जैसा कि आपको विषय दिया गया है मेरा जन्मदिन, और यहाँ जो है यहाँ आपको शब्द दिए गए हैं। इन शब्दों को आपने सही स्थान पर लिखकर जो आपका अनुच्छेद है उसे पूरा करना है। जैसे मेरा जन्मदिन शब्द कौन सा लिखेंगे? तीन अगस्त। तो आप स्थान में लिखेंगे तीन अगस्त। मेरा जन्मदिन तीन अगस्त को आता है। इस दिन मैं सुबह सुबह जल्दी उठता हूँ, नहा धोकर नए पहनता हूँ। नए के बाद क्या आएगा? जी हाँ, कपड़े, नए कपड़े पहनता हूँ। फिर मैं अपने माता पिता को प्रणाम यानी उनको उनसे आशीर्वाद लेता हूँ, उनको नमस्कार करता हूँ, उनको विश करता हूँ, प्रणाम करता हूँ। आगे वह प्यार से मुझे गले लगाते हैं। इस दिन माँ बढ़िया बढ़िया बनाती है। बढ़िया बढ़िया क्या बनाती है? जी हाँ, मिठाइयाँ। आशा है आप सभी बच्चे अपनी अपनी पुस्तक पर देख रहे हैं और दिए गए कार्य को समझ रहे हैं। सब मिलकर घर को गुब्बारों और झालरों से सजाते हैं। शाम को मैं अपने मित्रों यानी दोस्तों को दावत देता हूँ। मैं जन्मदिन का केक काटता हूँ। सब क्या करेंगे? तालियां बजाते हैं और मुझे क्या देते हैं? उपहार। तो आप लिखेंगे उपहार देते हैं। इस तरह हर वर्ष यानी साल, वर्ष का अर्थ साल, हर वर्ष मेरा जन्मदिन धूमधाम से मनाया जाता है।
आशा है आप सभी बच्चों को ये अनुच्छेद समझ में आया। जैसा कि मैंने आपको बताया है, अनुच्छेद लिखते समय हमें ध्यान में रखना होता है, सारी बातें क्रम में लिखी जानी चाहिए, भाषा जो है सरल हो, कोई भी बात दोहराई ना जाए, तो ऐसे ही हम अनुच्छेद को पूरा करते हैं। आप सभी बच्चे इसी अनुच्छेद को अपनी अपनी पुस्तक पर पूरा करेंगे। आज की कक्षा में आपके लिए इतना ही। आपसे फिर मिलेंगे अगली कक्षा में। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें। धन्यवाद।